बीटा में बाबा बिटेसवर नात मंदिर से सटे पोखड में मिला यूवक का शव इलाकी में संसनी घटना राजधानी पटना से सटे बीटा के बाबा बिटेसवर नात मंदिर के सामने इस्थित पोखड की है जहां अहले सुबा एक यूवक की लास मिली मृतक की पहचान मुकल पिता संतोस विसकर्मा की डूप में हुई है मृतक के परीजन की कहन उसार मृतक रात में अपने पापा के साथ सोया हुआ था कि उसी दोरान रात में कवो पोखर में आकर गिर गया ये किसी को नहीं पता लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि यह घटना बारा से चार बजे की बीच की है बीटा पुलिस ने इस घटना की पुष्टी करते हो बताया कि हमें जानकारी मिली कि एक युवक का शब बाबा बिटेस्वर नात मंदिर के सामने पोखर में तेर रहा है जिसके बाद पुलिस घटना स्थर पर पहुंचकर ग्रामीनों की मदद से सब को पानी से वहाँ निकाल और उसके बाद सब की सिनार्ट करने के बाद मृतक के पड़ीजनों का पता लगाया वहीं मृतक के पड़ीजनों को इसकी सूचना मिलते उनके घ़र में कोडाम मच गया वहीं पुलिस ने सबको अपने कपजे में लेकर पोश्टो मॉटम हेतू और मंदली अस्पताल भेज कैसे ही गटने के पड़ीजनों के पड़ीजनों के पाद में लेकर पाद में लेकर पता नहीं चला किसी को शुबा होई तो मतलब देखा गया कि यह हमारा ही पोटा है कितने बजी हुई है घटना करीब करीब हमें तो पता नहीं है क्योंकि हमने कुछ वही थे बट इसके बाप से मैंने पूछा तो बाप बोला कि मेरे साथ भी स्वया हुआ था देन ये घटना मेरे हिसाथ से दो तीन बजे की या बारा बजे की है आपका नाम मेरा नाम यार सर्मा है मैं इसका अपनी तक के मैं दादा हूं ज्याइन फड़ा कैसे भी धटना चलिए शुबा में सुचना मिले कि एक ये डैड़ वड़ी जो है बीटेश्वाब नाथ का तराब में उपलाया हुआ पानी में पानी में उपलाया हुआ है निकाले तो पहचान हुआ कि ये संतोस तुमार भी श्करमा का बेटा है जिसका उम्र करीवट थारा बड़ से मान्सिक और दोनों पायर से और हाथ से डिकलांग बताया जाता है जो रात्री में घर से निकलकर तलार में नहाने के ख्यार से आया पानी में दूग गया जिसके करना इसके मीद दोन आपको नम से मेरा नम बनार से चॉण है